दिवाली पर्व है अंधिकार को मिटाने का, प्रकाश के आगमन का, दुख, चिंता, शोकों के नाश का, खुशी, उमंग और उल्लास का, यत्योहार है रावन रुपी बुराईयों पर जीत का, और राम रुपी अच्छाईयों की वापसी का अब तक हम दिवाली के रहसिकों बिना समझे ही मनाते आए हैं, लेकिन क्या केवल बाहरी सफाई, साथ सजावट और गिफ्ट की लेन देन ही सही माइने में दिवाली मनाना है, या इस पर्व का कोई और भी खास अर्थ है, देखिए दिवाली के आध्यात्मिक रहसिपर या व मन की सफाई पर भी ध्यान दें, जब तक मन साफ नहीं, श्री लक्ष्मी कैसे आ सकती है, जहां पुरानी बाते जमी होंगी, महा पवित्रिता, दिविता कैसे आएगी, जहां मन में बैर है, महा सफाई कैसे होगी, लिहाजा मन के कोने कोने की जाच करें, जैसे जैसे आप मन की सफाई करेंगे, आत्मा के पुराने संसकार खतम होंगे, और नए संसकार उभरेंगे, दिवाली में दूसरा महत्व है नवीनता का, हर चीद दिवाली में नई खरीदी चाती है, घरों को रंगते हैं, मतलब अपनी आत्मा को अच्छे और नए संसकारों का रंग लगाना सभी से प्यार से वहवार करें, एक दूसरे की मदद करें और जीवन से अज्ञान अंधकार को मिटाएं, इस दिवाली से ही किसी के प्रती नेगितिव नसोचने का संकल्प लें, अगर आप में इतनी नवीनता आ गई, यानि आपकी आत्मा का दीपक चल गया, और आपने अ दिवाली में तीसरा महत्व हे गिफ्ट देने का, यानि हर कर्म करते हुए आप सबको कुछ दें, हर एक के संसकार को समझ कर उसके प्रती साहनुबुती रखें, उसे सहयोग दें, मन, बचन और कर्म से सभी को सुख दें, इससे आपकी आत्मा दिविगुनों से भरपूर र कर्म से सबके नहीं कर दो कर दो कर दो दो दो.